पंच महल के सहरा तालुका के बाकरिया गाओं में 50 से जादा प्रतिशत खेत में बाल का पानी आने से खेती के किसानों को भरी नुक्सान जिलना पड़ रहा है पंच महल के शहरा तालुका के बुराडी गाओं में 10 दिन पहले उफास में जादा पानी गिनने से नदी में बाड़ा गए इसके चलते 50 से जादा शेत्र में पानी फिर जाने से खेती का पुरा पार्क भेग गया पुरी खेती नष्ट होने के कारण जगत का ताथ आज भोर अंधिरे में भेग गया ऐसा लग रहा था पार्क में फसल होने के कारण किसानों ने सरकार से मदद की गोहा लगए मां के मणी भाई और लक्षमन भाई का कहना था कि सरकार की तरफ से कोई भी अधिकारी नुकसान का जायजा लेने नहीं आया और उनका यह कहना है कि जिला कलेक्टर की तरफ से योगी कारवाही की जाएगी सरकार की तरफ से किसानों के लिए इतनी योजना चल रही है उसके बावजोद भी पिड़ितों को उसका फायदा नहीं मिल रहा ऐसा उनका कहना था पंच महाल से दिपक दरजी की रिपोर्ट अकाई बादरी और ड्वांगर जिवा पाकोन उपादन करिये छिए हाल मा अतिस्वर्तातना कारणे मैशागर केर मा उपर भास्ति करना ड्याम माथी पानी छोरतों तमाम खेडूतों ना खेतोर अमा पानी फरी वरेल छे और तमाम खेती मा नुक्सान थाहिल छे कोई सागबाजी के कठोर जिवा कोई पाकोमा कोई बिल्कुल बदू नुक्सान थाहिली छे जेती करिने सरकाशी तरप्ती कोई तंत्रा ये कोई तकेदारी करेल नथी कर कोई तपास करेल नथी हाल मा खेडूतों पायमाल थागिया छे हालमा तंत्रा आवी तपाशकरी ने वाकर्या गाब ना खेडुतों साहाइ मरवा पात्र बने तेवी बिनन्ती चे है।